हेलो स्ट्टो Πहुतには चैप्टर 12 का चैप्टर्रील नम्बर एक्सरीज 1 पॉइंट 3 का कोश्य नम्बर आज ध्योग torn 3 में क्या करना है में लोगको जो इन नमबर दे हम लोगको ये प्रूब करना ख़िए कि इसको क्या से लिख सकते हैं जहां अम लोग का a और b क्या है को प्रायम नबर में आपको बताए जिनका सियव क्या आता है वा लोग का क्या क्या का प्रायम नंबर और रिखे है अब इसको आगे solve करेंगे देखिए हम लूग क्या करेंगे? यह हमलोग का हो जाएगा इह हो जाएगा root 2 का हम लोग जोड़ देंगे a by b आप देखिए 6 क्या है? plus में equal to खदल जाएगा तो minus में हो जाएगा आप देखिए root 2 equal to क्या होगा? LC में देखिए तो b यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर 6B हो जाएगा, आप देखिए हम लोग का क्या है, यह हम लोग का rational number और root 2 क्या हम लोग का irrational number और ऐसा कभी नहीं हो सकते हैं, यह हम लोग का क्या है, equal नहीं हो सकता है, तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, कि हम लोग का fraction में है तो हम लोग को यह क्या होगा rational number में होगा यहां पर लिख सकते हैं हम लोग a minus 6b upon b is in the form of form of किसके form में है यह हम लोग का fraction के form में है यह देन इस देने इट इस आशरेशनल नंबर क्या होगा अब यहां पर हम लोग देखते हैं बट हम लोग जो रूट्टू है जो रूट्टू है वह क्या है इरेशनल नमबर है। तब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे। नहीं हसे होगा, इंकरेक्ट होगा। 6 plus root 2 को क्या हम लोगे रिष्टन अब हम माना थी हम लोगे क्या होगा गलत होगा हम लोगे यह लिख देंगे so the so this contradiction is horizon because because of our incorrect sorry I n c o r e c d incorrect क्या हो जाएगा assumption हम लोगने जो मानत हुआ हम लोग क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा तह हम लोग क्या कह सकते so 6 poplus root 5 is an irrational हम लोग क्या हो जाएगे irrational हो जाएगा हम लोग को यही प्रूफ करना था तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थाइंक यू